हेलो फ्रेंड, कैसी हैं आप सभी फ्रेंड्स? हम आई होप आप सभी अच्छी होंगी। और सबसे पहले आपको करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएँ जो आने वाले करवा चौथ में आप सभी बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट करें। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए कि अपने आप सासू माँ के थाली में क्या क्या रखें और अपने सासू माँ के ये थाल को कैसे सजा के उनको दें। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने लिया है एक सिंपल साड़ी। अगर आप सिंपल साड़ी नहीं ख़रीद पा रही हैं तो आप इस तरह से ये ब्लाउज का पीस भी ले सकती हैं। जो सिंपल ब्लाउज के पीस आते हैं वो भी आप ख़रीद सकती हैं और उस पर पूरे श्रृंगार का सामान रख के अपनी सासू माँ को दे सकती हैं। तो हमने यहाँ पे साड़ी लिया है और ये मेरी साड़ी सिंपल है क्योंकि मेरी मम्मी जी हमेशा सिंपल ही साड़ी पसंद करती हैं, तो हमने उन, उनके लिए ये सिंपल साड़ी ले लिया है। तो अगर आप, अगर आपकी सासू माँ नहीं है तो फिर आप अपने बड़ी ननद को या फिर अपने दीदी को ये थाल सजा के दे सकती हैं। तो हमारी जो सासू माँ है वो ऐसे ही साड़ी पहनती हैं, तो हमने यहाँ पे इस तरह से साड़ी ले लिया है और फिर उसमें हमने उन्हीं के लिए ये इसी से मैचिंग चूड़ी ले लिया है। और हम वहाँ, यहाँ पे लाल बिंदी ले ली हूँ जो मम्मी जी को मेरे बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और उसके बाद ये सिंपल मैं बिंदी ले ली हूँ, मैंने दो बिंदी ले लिया है। और उसके बाद हम यहाँ पे लिए हैं एक नेचुरल कलर की लिपस्टिक, क्योंकि उनको नेचुरल कलर ही पसंद है, तो ये हमने उनके लिए नेचुरल कलर की लिपस्टिक ली है। और उसके बाद हमने लिया है यहाँ पे पाउडर, जो वो पाउडर यूज करती हैं हमने वही पाउडर लिया है उनके लिए। मैक्सिमम चीज़ जो वो चीज़ यूज करती हैं हमने वही चीज़ लिया है। और ये मैं रेड कलर का कंगन ली हूँ उनके लिए। और यहाँ पे दो कोन लिया है मेहंदी का, जो कोन होती है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, इसको लेना ही लेना होता है। और यहाँ पे मैं ली हूँ रेड कलर की, ये है हमारा सिंदूर। और यहाँ पे मैं एक क्लेचर ली हूँ, वैसे मम्मी तो यूज करती नहीं है क्लेचर, फिर भी मैं ले ली हूँ। और यहाँ पे मैंने लिया है एक ये गोल्डन और पिंक कलर का वो बाल पिन, और यहाँ पे नेल पॉलिश ले ली हूँ। और दो रबड़ मैंने लिया है मम्मी के लिए, और शीशा और कंघी। और यहाँ पे हम जो ले वो है पैसा, और मैं यहाँ पे रख रही हूँ पाँच सौ एक रुपये रखूँगी। और आप चाहें तो जितना आपका सामर्थ्य उतना पैसा दे रख सकते हैं, जैसे इक्कीस रुपये और इक्यावन रुपये और एक सौ इक्यावन रुपये, इस तरह से करके। तो आप जितना आपका सामर्थ्य हो उस अनुसार आप पैसा रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप पाँच सौ रुपये ही रखें। सो मैंने यहाँ पर पैसा को रख दिया है। और जो मेन इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो है बिछुआ। बिछुआ देना ही देना होता है। तो हम यहाँ पे दो जोड़ी बिछुआ लिए हैं क्योंकि मम्मी दो जोड़ी बिछुआ पहनती हैं। तो यहाँ पे मेरा थाल हो गया है तैयार और ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो आप इस तरह से अपने सासू माँ को थाल सजा के देख सकते हैं, जो बहुत ही अच्छा लगेगा उनको और वो बहुत खुश होंगी। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने थाल को सजा लिया है। ये हमारा करवा चौथ का थाल सज के तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा ये कैसा लगा आप हमें comment करके ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दें। Thank you, thanks for watching.